Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
इस वीडियो में हम जानेंगे mi के phone में Call Forwarding को कैसे बंद कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको डायल पैड को ओपन करना होगा। यहाँ पर आपको नीचे तीन डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग में जाना होगा। यहाँ पर आपको Call Forwarding Setting पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिम पे क्लिक करना होगा। तो अभी हम सिम वन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको वॉइस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। ये लोडिंग होने में कुछ टाइम लगता है तो आपको वेट करना होगा। लोडिंग होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर सभी ऑप्शन में आपको ऑफ को चेक करना होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सभी ऑप्शन के नीचे ऑफ लिखा हुआ है, लेकिन इस एक ऑप्शन के नीचे नंबर दिखा रहे हैं, तो इस नंबर को हमको डिलीट करना होगा। तो उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टर्न ऑफ पे क्लिक करना है, तो ये अपडेट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सभी ऑप्शन ऑफ हो चुके हैं, तो आपको बैक करना होगा और यहाँ पर आपको सिम टू पे क्लिक करना है और इसमें भी आपको वॉइस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर भी आपको सभी ऑप्शन को बंद कर लेना है। यदि कोई ऑप्शन के आगे नंबर दिखा रहे हैं तो नंबर को आपको हटा देना है, तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद कोई भी हमको कॉल करेगा तो उसकी कॉल किसी दूसरे के पास ट्रांसफ़र नहीं होगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही।